हेलो फ्रेंड्स, आज हम बताते हैं आपको चीज़ी breadpakoda बनाना। बहुत ही इजी है। पहले हम इसकी स्टफिंग रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पर पटाटोज़ को ले लिया है।
तो मैंने पटाटोस को बॉईल करके क्रश कर लिया है। यहाँ पे ऑयल लिया हमने, थोड़े से डाले सरसों के दाने और चार से पाँच करी पत्ते लीव्स डाली, दो हरी मिर्च बारीक कट की हुई, आधा चम्मच मैंने डाला है इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट और नमक डाला है स्वाद अनुसार। अब हम इसको थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे, बाद में इसमें डालेंगे बारीक कट की हुई ऑनियन। ऑनियन को हमें फ्राई नहीं करना है बिल्कुल भी, हल्का सा सौते करना है। थोड़ा डालेंगे चाट मसाला, थोड़ा डालेंगे रेड चिली पाउडर। अगर आप तीखा नहीं पसंद करते, बच्चों के लिए बनाना है तो मैंने यहाँ रेड चिली पाउडर स्किप कर दिया है, नहीं डाला है, आप ज़रूर डालें, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो अब हम जो है इसको रेडी करने के लिए थोड़ा सा हरा धनिया डाल लेंगे। हरा धनिया का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है स्टफिंग में। अब इसको मिक्स करके हम निकाल लेते हैं। इसको ठंडा करके आप फ्रिज में रख सकते हैं। आप इसको ब्रेड पकौड़े में बना सकते हैं या आप इसके पराठे भी बना सकते हैं। आलू के पराठे इसके बहुत टेस्टी बनेंगे और आप इसका ब्रेड रोल भी बना सकते हैं। तो ये बहुत ही सारी चीज़ों में आपकी ये स्टफिंग काम में आएगी।
इधर ले लिया है मैंने यहाँ पर चीज़ के स्लाइस। अब हम चीज़ के स्लाइस जो है इसमें रख देंगे। अगर आप चाहे तो चीज़ को क्रश करके भी डाल सकते हैं, यानी कि घस के भी डाल सकते हैं चीज़ को। तो मैं यहाँ पर जो है ऐसे ही रख रही हूँ। और चीज़ स्लाइस अगर आपके पास रेडीमेड है तो आप चीज़ स्लाइस रख सकते हैं। मेरे पास क्यूब वाला था, इसके लिए मैंने उसको स्लाइस का कट करके रखे हैं। अब हम बीच में से इसको हाफ कर देंगे, जो ब्रेड पकौड़े का शेप होता है वो आ जाएगा। ये देखिए हमने इस तरह से कट कर दिया है। अब हमने यहाँ पर bread को रेडी करके रख लिया है। अब हम रेडी करेंगे इसके लिए बेसन। तो मैंने यहाँ पर लिया है दो कप बेसन और उसमें डालेंगे हम नमक स्वाद अनुसार, थोड़ा सा डालेंगे रेड चिली पाउडर और अब हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा खाने वाला सोडा, मीठा सोडा टू पिंच। और अब थोड़ा थोड़ा वाटर डाल के हम इसको मिक्स करेंगे। इसको आप हाथ से भी मिक्स कर सकते हैं, अगर आपके पास हैंड ब्लेंडर है तो आप उससे भी मिक्स कर सकते हैं। तो इसको आपको एक स्मूथ सा पेस्ट बना के रेडी कर लेना है और इसको पाँच मिनट के लिए रख देंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे। इधर ले लेंगे एक पैन, उसमें हम गर्म करेंगे ऑयल। ऑयल को बहुत ही अच्छे से हमें प्रीहीट गर्म कर लेना है। गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे। जब ऑयल गर्म हो जाएगा उसके बाद जो है हम bread लेंगे और इसको हमें बेसन में डिप करना है। बेसन में आप डाल दें थोड़े से हरे धनिए के पत्ते, वो मैंने मिक्स कर दिए हैं इसमें डाल करके। तो अब हमने bread को जो है अच्छे से बेसन लगा दिया है। अब हम इसको डाल देंगे ऑयल में। ऑयल जो है हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। ये देखिए बबल्स आ रहे हैं। आप चाहे तो अब इसको इस स्टेज पे गैस की फ्लेम को मीडियम कर दिए, ये अच्छे क्रिस्पी से आपके bread रेडी होंगे। तो देखिए जब ये एक साइड से राइट गोल्डन कलर में आ जाएँगे तब हम इसकी साइड को चेंज कर देंगे। आपके पास नॉन स्टिक पैन है तो आप उसी में यूज़ करिए ताकि चिपके नहीं।
ये बहुत ही अच्छा टेस्टी और बहुत ही पुराना Tea टाइम स्नैक है। आप इसको ज़रूर ट्राई करें, ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं, मेरे बच्चों को तो बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। फ्रेंड्स, आप भी घर पे ज़रूर ट्राई करें चीज़ी breadpakora. अगर आपको पसंद आए वीडियो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। अगर आप चैनल्स पे नए हैं, पहली बार आए हैं तो चैनल्स को सब्सक्राइब कीजिए। मेरे चैनल्स पे आपको बहुत ही अच्छी कुकिंग की नई नई वीडियो देखने को मिलेगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. Goodbye friends.